श्री राम की नगरी Ayodhya में 22 जनवरी को रामलला की pran Pratishtha होनी है, यानी कि कल, और गर्भगृह में रामलला की मूर्ति स्थापित की जा चुकी है। शुक्रवार को रामलला की मूर्ति की पहली झलक भी सामने आई थी। इस मूर्ति को कर्नाटक के रहने वाले अरुण योगीराज ने बनाई है। मूर्तिकार अरुण योगीराज कर्नाटक के मैसूर के रहने वाले हैं। उनकी कई पीढ़ियाँ इसी कार्य से जुड़ी हुई हैं। उनके पिता योगीराज शिल्पी एक बेहतरीन मूर्तिकार हैं। उनके दादा बसवन्ना शिल्पी ने वाडियार घराने के महलों में अपनी कला दिखाई थी। अरुण मूर्तिकार का मैसूर राजा के कलाकारों के परिवार से संबंध रहा है। शुरुआत में अरुण योगीराज अपने पिता और दादा की तरह मूर्तिकार नहीं बनना चाहते थे और उन्होंने 2008 में मैसूर यूनिवर्सिटी से एमबीए की पढ़ाई करने के बाद एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी की। हालांकि उनके दादा ने कहा था कि अरुण एक मूर्तिकार ही बनेगा और अंत में वही हुआ। अरुण एक मूर्तिकार बने और ऐसे मूर्तिकार बने जिन्होंने साक्षात रामलला की मूर्ति बनाई। अरुण योगीराज ने सिर्फ रामलला की मूर्ति ही नहीं बनाई है, बल्कि उन्होंने इससे पहले कई और भी मूर्तियां बनाई हैं, जिसके लिए उनकी तारीफ भी होती रही है। अरुण योगीराज ने इंडिया गेट के पास स्थापित सुभाष चंद्र बोस की 30 फीट की मूर्ति बनाई थी। इसके अलावा अरुण योगीराज ने भगवान आदि शंकराचार्य की 12 फीट की मूर्ति बनाई है, जिसकी स्थापना केदारनाथ में हुई है। उन्होंने मैसूर में स्थापित भगवान हनुमान जी की 21 फीट की मूर्ति भी बनाई है। अरुण योगीराज ने रामलला की मूर्ति का निर्माण श्याम शिला पत्थर को तराश कर किया है। रामलला की मूर्ति की ऊंचाई 4.24 फीट है, जो दिखने में काफ़ी भव्य है। मूर्ति का वजन करीब 200 किलोग्राम है। मूर्ति में भगवान श्री राम के कई अवतारों को तराशा गया है।